हेलो फ्रेंड नमस्कार देशी किछन में आपका सुवागते तो देगे फ्रेंड आज हम बनाएंगे मकी के आटे का एकदम अलग सा और नहीं अनास्ता तो चलिए फ्रेंड यह हमने आदा किलो मकी काटा लिया इसमें डालेंगे हारी मिल्च जो हमने बारिक-बारिक काट लिय और शाथी लेंगे खुब सारा हरा धनिया तो देगे फ्रेंड हरा धनिया डाल कर अब हम इसमें मिलाएंगे नमक स्वाद के नुसार और अब हम इसमें डालेंगे डेगी लाल मिल्च कलर के लिए डालेंगे एक चमच ये ले लिए हमने लाल मिल्च पाउडर हल्दी पाउडर एक चोथाई चमच हमचूर पाउडर आधा चमच गरम मसाला आधा चमच तो देखे फ्रेंट सारे मसाले हमने एड़ कर दिया है और डालेंगे इसमें हींग एक चोथाई चमच तो देखे फ्रेंट हिंग हमने डाल दिया है हिंग का फ्लेवर अच्छा आता है तो इसलिए हमने हिंग ब्याड किया है और अब हमें यह अच्छे से मिला देना है आटे को तो देखे फ्रेंट ये इस तरीके से हम इसे मिला देंगे और अब हम इसे गुन-गुने पानी से आटे को गुद कर तियार कर लेना है इस तरीके से मकी गाटा थोड़ा हार गुनता है तो फ्रेंट थोड़ा थोड़ा करके गुन देंगे हम और थोड़ा थोड़ा ही डालेंगे इसमें पानी हला वेगिंगे आटे को हमने गूद करेंगे यह बढकर तद्सक्णार ठेयरक्ए यह मने इसपीर थे किमाहा को साउस पानद बनाये इतने बनाने जितने हमें एक रोटी का पेड़ा त्यार करते है क्योंकि फ्रेंड यह मकी काटा है तो मकी काटे के बिल्कुल भी पतला नहीं बनता चाहिए रोटी पूरी जो भी आपको बनानी है हलका सा मोटा ही बिला जाएगा तो एक साथ हम पांचे लोई यह बना कर त्या करनेंगे बिल्कुल इस तरीके से हमें हलके हातों से बना कर त्यार कर लेनी है हातों पर घी लगा कर तो देखे फ्रेंड यह हमने बना कर त्यार कर लिया और अब हमें ओइल गरम कर लिया है इधर और चेक कर लेंगे छोटी सी पीश डाल कर तो देखे फ्रेंड ओएल हमार अच्छा गरम हो गया है और अब हमें इन्हें तर लेनी है पूरी ओको यह विलकुल क्रिस्पी तर कर तेयार होती है तो देखे इस तरीके से हमें दोनों साइड से एक गॉल्डन ब्राउन होने तक सेख कर तैयार कर लेनी है आप इन्हें सर्दियों में एक बार जरूर बना कर देखे फ्रेंड यह बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और एकदम खस्ता बन कर तेयार होती है तो देखे फ्रेंड हम इस तरीके से भी इन्हें बेल सकते हैं इस पर हलके हाथों से तो देखे फ्रेंड हमारी यह नास तब पूरी बिल्कुल बनकर तियार हो गया है इसी तरीके से हमें दूसरी पूरी से बना कर सेख लेनी है दोनों साइड से हमें यह अलटते पलटते सेखने हैं बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक तो देखे फ्रेंड मकी के आटे कि यह पूरिया आप चाहे तो आप इसे सरसों के साथ के साथ या अलुगोपी की सबजी के साथ बनाईए बहुत ही टेस्टी लगता है तो देखे फ्रेंड इसी तरीके से हम सारी पूरिया बना कर तियार कर लेंगे और चलिए अब हम निकालते हैं एक प्लेट में तो देखे फ्रेंड यह बिल्कुल हमारी खस्ता पूरी बिल्कुल बन कर तियार हो गया आप इस तरीके से एक बार बना कर देखे यह हमने साथ क कर लिंक हम आपको डिस्क्रप्शन में डाल देंगे तो देखे फ्रेंड हमारी रेसेपी आपको अच्छी लगी हो तो हमें